हे दोस्तो वेलकाम बेक तो आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे कि स्लेप के लिए इस्टिमिशन किस थाइफ से प्रिपेर कहाता है इसे हम इस वीडियो की तरुप पूरा डेटेल में समझेंगे इस लिए इस वीडियो को पूरा एंड तक देखना तब यह आपको अच्छे prepare abstract sheet with materials quantity calculation, हमें क्या करना है, एक slab है, जिसकी size कितनी है, 3.80 meter by 6.30 meter, उसके लिए हमें detail estimate prepare करना है, यानि उसके लिए measurement sheet और abstract rate दोनों prepare करनी है, साथ यह हमें question में और क्या बोला हुआ है, हमें quantity of material भी calculate करना है, यानि इस slab के construction के लिए हमें कितना cements and aggregate still हमें required होगा, उनकी quantity भी हमें calculate करनी है, और जिस slab के लिए हमें estimation prepare करना है, उसके drawing हमें already given है, तो यह drawing में आपको already explain कर चुका हूँ मेरे bar bending schedule वाले वीडियो में, तो अगर आपने मेरा वो वीडियो नहीं देखाए, तो उस वीडियो की link आपको नीचे description में देखने मिल जाएगी, तो आप वहाँ जाके पहले उस वीडियो को check करना, क्योंकि उस वीडियो में हमने इसी slab के लिए bar bending schedule प्रिपेर किया था, जिसकी help से हमें क्या मिल गई थी quantity of steel, तो इस वीडियो में quantity of steel नहीं calculate करेंगे, क्योंकि उसे हम already बार bending schedule प्रिपेर वीडियो में calculate कर चुके हैं, इसमें हम only क्या calculate करेंगे, quantity of concrete और इस slab के construction में कितना quantity of material required होगा, उनकी quantity हम इसमें calculate करेंगे, तो पहले आप बार bending schedule प्रिपेर वीडियो देखना, then इस वीडियो को continue करना, तो अभी हम इस slab का estimation प्रिपेर करना start करते, तो जब भी हम किसी structure का estimation प्रिपेर करते, तो उसके लिए हम क्या बनाते? measurement sheet और abstract sheet, तो सबसे फिले हम देख लेते, measurement sheet जिस में हमें क्या मिलती? excluding steel, यानि quantity of concrete, हमारा पास number of slip कितने 1, slip की size कितनी है, 3.80 meter उसकी length, और weight कितनी आ गई, 6.30 meter उसकी width आ गई, उसकी height यानि उसकी thickness, उसकी thickness कितनी है, 0.12 meter, यानि 12 cm, जो कि आपको drawing में show हो रही होगी, यहाँ पर आपको देखने मिल दे होगी, इसकी thickness कितनी है, 12 cm, जिसे हम क्या बोल सकते हैं, उसकी height भी बोल सकते हैं, अब हम क्या करेंगे, इन 4 को हम आपस में multiply करेंगे, जिससे हमें क्या मिल जागए quantity of concrete, तो जो हमारा पस quantity of concrete आ रहा है, वो कितना आ रहा है, 2.873 cubic meter, यह आ गई हमारा पस concrete की quantity, अब next हम देख लेते है, steel की quantity, हमें कितना steel required होगा, उन उनकी quantity भी हम देख लेते, तो उनकी quantity हम already calculate कर चुके, इन bar bending schedule में, तो bar bending schedule की हम क्या करेंगे, इस measurement sheet को complete करेंगे, तो सबसे भी हम देख लेते है main bar, जिनका diameter कितना है, 16 mm का, उनकी number हमें कितने required है, 43, जो कि आपको यहाँ पर देखने मिल रहे होगे, bar bending schedule के table में, जो हमारे main bar provide करने के लिए हमें कितना quantity of still required होगा, उसकी quantity हमने कैसे एक लेट की, तो कितना still required हमें main bar के लिए, 275.84 kg still हमें required है main bar के लिए, same हम इसी वे में देख लेते है, distribution bar के लिए, जो हमारे distribution bar है, उनका bar diameter कितना है, 10 mm का, उनकी number हमें कितने required है, 22, जो कि आपको यहाँ पर देखने म 8.12 kg still हमें required होगा, distribution bar के लिए, तो जो हमें total quantity required होगी still की, हमें कैसे मिलेगी, हम इन दोनों बास के लिए जितना still required है, उन दोनों का हम submission कर देंगे, जिससे हमें क्या मिल जाएगी total quantity of still, तो जो हमारे पास total quantity of still आ रही हो, कितनी आ रही है, 363.96 kg still हमें required है, इस lab के construction के लिए अब हम क्या करते है, जो हमारे पास still की quantity in kilogram से, उसे हम की से में change करते है, quintal में, तो quintal में change करने के लिए हम क्या करते है, उसे 100 से divide करेंगे, तो हमारे पास value आ जाएगी in quintal, तो जो हमारे पास in quintal value आ रही है, quantity of still की, वो कितनी आ रही है, approximate 3.64 quintal still हमें required है, इस lab के construction के लिए तो यहाँ पे जो हमारी measurement sheet है, वो complete हुई, अब हम next देख लेते abstract sheet, जिसमें हमें क्या मेलेगा, इन work को करने के लिए हमें कितना amount required होगा, तो हम देख लेते abstract sheet भी, तो abstract sheet में हम सबसे बिले देख लेते RCC1 ratio 2 ratio 4, excluding steel, यानी concrete की quantity, उसकी unit हम किसमें लेके चल रहे है, in cubic meter, उसक हमने यहाँ पे calculate किया हुआ है, उसके लिए हम rate क्या लेके चल रहे है, 5000 रुपीज, तो यहाँ पे जो मैंने हिसके लिए rate लिया हुआ है, यह किसके basis पे लेके चल रहा हूँ, मैं SOR के basis पे लेके चल रहा हूँ, यानी 1 cubic meter RCC work, excluding steel करने के लिए, हमें कितना amount देना पड़ र 3.64 quintal, उसके लिए हम rate के लेके चल रहे, 3,200 rupees per quintal, तो 3.64 quintal के लिए हमें कितना amount देना पड़ेगा, 11,648 rupees, अब हम next क्या करेंगे, total cost calculate करेंगे, यानी RCC work, plus steel work जो हमें required था, उन दोनों के लिए हमें कितना amount required होगा, उससे में क्या मिल जाएगा total cost, तो total cost हमें किसे मिलेग contingencies और work charge establishment, तो contingencies हम लेके चलते 5%, और work charge establishment हम लेके चलते 2%, या 2.5%, तो यहाँ पे में 2% लेके चल रहा हूँ, तो इसमे हम total कितना add करेंगे, 7% extra for contingencies and work charge establishment, यानी जो हमें total cost है, उसका 7% कि आएगा contingencies और work charge establishment, तो जो total cost का 7% आया, वो कितना है हमारा work charge establishment, 1,820 rupees and 91 paces, या आग इसी amount को हम total cost के अंदर include कर देंगे, जिससे हमें के मिल जागा final amount इस lab के construction का, तो जो हमारा पस total amount आया, इस lab के construction के लिए, वो कितना आ रहा है, 27,833 rupees and 91 paces, जिसे हम approximate बोल सकते है, 27,834 rupees, इतना amount हमें required होगा, इस lab के construction के लिए, तो यहाँ पे जो हमारी abstract sheet है, वो भी complete हो गई यानि जो मारा estimation है, इस lab के लिए, वो complete हुआ, लेकिन question में हमें एक और चीज बोली हुई है, quantity of materials, यानि इस lab के construction के लिए, जो हमें materials required है, उनकी quantity पे हमें calculate करनी है, तो हम next देख लेते, quantity of materials हम कैसे calculate करते हैं, तो quantity of materials हम कैसे calculate करते हैं, यह मैं आपको मेरे rate analysis वाले वीडियो म explain कर चुका हूँ, तो जब भी हम किसी particular work या structure के लिए, quantity of materials calculate करते हैं, तो उसके लिए हमें क्या पता होना चाहिए, उस structure या उस work का volume, तो सबसे भी हम क्या करेंगे, यानि इस slab का पूरा volume हम calculate करेंगे, तो इस slab का volume कितना आएगा, उस slab की size रहेगी, यानि उसकी length, width और height उन उसकी height है, जैसे हमने इन तिनों का पस में multiply किया, तो हमें के मिल जाएगा volume of work, तो जो मर पस volume of work आ रहा हूँ, कितना आ रहा है, 2.873 cubic meter, या गया हमर पस volume of work, अब next हम इस में क्या करते है, 52% extra add करते for words के लिए, जैसे हमें क्या मिल जागा dry volume of concrete, तो जो dry volume of concrete मिलेगा, हमें क concrete, तो हमार पस जो dry volume of concrete आ रहा हूँ, कितना आ रहा है, 4.37 cubic meter, या गया हमर पस dry volume of concrete, अब इसी quantity से हमें क्या मिलेगा, cement की quantity, sand की quantity, और aggregate की quantity, तो अब हम देख लेते, इतने quantity के concrete के लिए, हमें कितना cement, sand और aggregate required होगा, लेकिन हमें उसके लिए क्या पता होना चाहिए, जो हमार concrete use कर रहे है, उसका mixed proportion का है, 1 ratio, 2 ratio, 4, जिसे कि मैंने measurement sheet के अंदर भी लिखा हुआ है, तो सबसे पहले हम देख लेते, quantity of cement, तो quantity of cement हमें कैसे मिलेगी, जो हमारे dry volume of concrete है, उसे हम किस से divide कर देंगे, जो हमारे concrete का mixed proportion है, उसके submission से हम उसको divide कर देंगे, और उसमें किसका multiply करेंगे, जो cement के लिए, जो ratio extend करता है, उसका हम इसमें multiply करेंगे, जिससे हमें के मिल जाएगी quantity of cement, तो जैसे हमने इसे solve किया, तो हमें के मिल जाएगी quantity of cement, तो जो हमारे पास quantity of cement आ रही है, 0.624 cubic meter, या हमारे पास quantity of cement, लेकिन जो हमारे पास quantity of cement आ रही है, वो किस में आ रह करते हैं, इस quantity में 28.8 का multiply करते हैं, जिससे हमार पास cement की quantity आ जएगी in bags, तो in bags हमें cement कितना required है, 17.97 bags हमें required है, जिसे हम approximate बोल सकते 18 bags, यानि इस slab के construction के लिए 18 bags cement required होगा, अब हमार पास cement की quantity आ गई, अब हम next देख लेते हैं quantity of sand, तो quantity of sand भी हम इसी वे में calculate करेंगे हैं, बस multiply क करना पड़ेगा हमें, जो sand के लिए ratio extend करेंगा, उसका हम इसमें multiply करेंगे, तो जो हमार पास quantity of sand आएगी, इस equation को solve करने के बाद, वो कितनी आ रही है, 1.25 cubic meter, या गए हमार पास quantity of sand, अब सेम इसी वे में हम क्या करेंगे, quantity of aggregate calculate करेंगे, तो जो हमार पास quantity of aggregate आ रही है, वो क इसे हम already calculate कर चुके, in measurement sheet और bar bending schedule के अंदर, तो हमें कितना quantity of steel required है, 363.96 kg steel हमें required है, इस slip के construction के लिए, इसे हमने कहा calculate किया, हमारे measurement sheet के अंदर, इसे हमने यहाँ पर calculate किया हुआ है, और यह हमें कहा से मिला था, bar bending schedule की health से, तो इतना quantity of steel हमें required है, इस slip के construction के लिए, अब next हम द binding wise के quantity, तो जो binding wise के quantity आईगी, जो हमारा quantity of steel है, उसका 1.5% क्या आएगा, binding wise के quantity, तो जो binding wise के quantity आई, वो कितनी आई, 5.46 kg, इतना binding wire हमें required होगा, slave के बास को अपस में bind करने के लिए, तो इस slip के construction के लिए, हमें जितने materials required थे, उनकी quantity हमने calculate कर ली, cement हमें required है, 18 bags, send हमें required है, 1 2.50 cubic meter, और still हमें required है, 363.96 kg, और binding wire हमें required है, 5.46 kg, तो इन सभी की quantity हमने calculate कर ली, तो इस slip का जो estimation यहाँ पे complete होता है, तो आयूप आपको वीडियो समझ में है, तो अगर वीडियो आपको समझ में है, और वीडियो आपके लिए helpful है, तो वीडियो को जो like करना, साथ ही इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ जरू शेर करना, जिससे उन तक भी इस related information पोस सके, और इसके अलावा, अगर आप म पना ध्यान डगना, thank you so much.